ऐसे ही एज़केशनल वीडियो को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें ओके नाओ लेट्स स्टार्ट हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब मैं विकास एक बर फिराया हूँ कुछ नए टॉपिक के साथ आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल यी स्टडी विद अनिल सर में दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं अभी हम लोग वर्ल्ड जोगर्फी यानि कि विश्व का भूगल पढ़ रहे हैं और वर्ल्ड जोगर्फी के इस सफर में हमने बहुत सारे इंपोर्टन लेक्शर्स को पहले ही पढ़ लिया है तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे उन भी वीडियोस को देख सकते हैं खेर आज हम पढ़ने वाले हैं अपने अगले टॉपिक को आज का टॉपिक होगा वन जिसे हम लोग फॉरेस्ट के नाम से भी जानते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपने आज के लेक्शर को वो भी बिना किसी देरी के किसी भी शेत्र में स्वत्ता उगने वाले व्रिक्ष पौधे और घास की सगनता को वन कहते हैं दोस्तों प्रारंभी का वस्ता में प्रिथवी का करीब 75% भाग वनों से ढका हुआ था लेकिन बड़ती जनसंख्या और क्रिसी के विकास के कारण अब प्रिथवी पर करीब 30% भाग वन रह गये हैं तो दोस्तों यह भी आपको ध्यान रखना है कि जब पहले बहुत पहले की बात बता रहें जब प्रिथवी पर केवल जानवर रहते थे मानों नहीं रहते थे उस समय 75% भाग वनों से ढका होता था लेकिन जैसे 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 जनसंख्या बढ़ती चली गई और development होना शुरू हो गया वैसे वैसे आज के समय में केवल 30% भाग पर वन रहे गया हैं अब दोस्तों देखते हैं वनों के प्रकार वन कितने प्रकार के होते हैं अब हम यह देखेंगे तो वन कहीं तरीके से होते हैं पहले नंबर पर हम लोग देखते हैं विशुवत होते हैं एवर ग्रीन फॉरेश्ट होते हैं यानि कि सदा बहार वन होते हैं दोस्तों आपको वनों के प्रकार बताने से पहले मैं आपको कुछ रिमाइंड कराना चाहता हूं जो ब्रिथवी के बीचों बीच से एक इमेजनरी लाइन ड्रॉकी गई है उसको बोलते हैं कर रेखा खीची गई है ऐसे कई सारी रेखा खीची गई है इमेजनरी लाइन ड्रॉकी गई है तो जो बीच की रेखा हो गई विश्वत रेखा वो हो गया जीरो डिग्री अक्षांस ऐसे ही एक डिग्री दो डिग्री तीन डिग्री उपर जैसे हम बढ़ते जाएंगे वै मैं आज जो भी पढ़ाऊंगा आपको वो बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा तो पहला प्रकार हमने क्या देखा विश्वत रेखिये उस्डाद्र या सदा बहार वन दोस्तों जैसा नाम से ही पता चल रहा है विश्वत रेखा चलो देखते हैं इसके अंदर क्या लिखा आरित होते हैं क्यों होते हैं क्योंकि इसमें उंचे तापमान और साल भर वर्सा होती रहती है ठीक है दोस्तों तो अगर मैं आपको मैप के थ्रू अगर बताने का कुसिस करूं तो यहां पे हम क्या देख रहे हैं कि जैसे यह हमारा अर्थ है ओके दोस्तों यह क्या है हमार स्च डिगरी दक्षिर्ण की तरफ तो यह जो पूरा area होगा ठिक है यही हमारा सदा भाहरवन कहलाता है या από कर विशुवत रेखी उश्राद्रवन कहलाता है ठिक है इसमें क्या होते हैं और सदाबहारवन होते हैं ठीक है दोस्तों आई होप आपको यह बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा अब हम देखते हैं अपने अगले पार्ट को अगला क्या कह रहा है यह मुख्यता डक्षिड अमेरिका में अमेजन बेसिन पस्चिमी अमेरिका अफ्रीका ऐसिया के दूइप समू आद्य में पाए जाते हैं तो यह सब जो हैं बात्य अग्षिड अक्ष्छांस के बीच में पढ़ते हैं इसलिए उस्लिएं पाए जाते है विशुरत रेखषा आपको समझ में आ गया होगा अब हम देखते हैं अमेजन नदी कीगाटी में प्राप्त वन को सेलवास कहा जाता है तो दोस्तों कई बार एक्जाम में पूछा जाने वाला यह कोश्चन है इसको आपको ध्यान रखना है सेलवास क्या होता है अपने जिसका नाम जरूर सुना होगा तो अमेजन नदी की घाटी में प्राप्त उश्राद्र वन को सेलवास कहा जाता है तो यहां पर साल भर वर्षा होती रहती है और गर्मी भी रहती है इसी लिए हम लोग इसको ऊश्राद्र वन कहते हैं और जो अमेजर नेतिकी काटी में पाए जाते हैं तो इसके अंडर कितने सारे ट्री पाए जाते हैं एक पर में फिर से रेपीट कर देता हूँ महोगनी, अबनूस, सागाउन, बास, सिनकोना, रबर, नारियल ये सब ब्रिच पाए जाते हैं इन वनों में मिलने वाला सिनकोना व्रिक्ष में मलेरिया की रोख थाम के लिए कुनेयन दवा बनाई जाती है तो दोस्तों इसमें जो वनों का उसका नाम है उश्ल कटी बन दिये चोड़ी पत्ती वाले पर्डपाती वन जिसको हम लोग मानसून वन भी कहते हैं ठीक है क्या नाम है इसका उश्ल कटी बन दिये चोड़ी पत्ती वाले पर्डपाती वन जिसको मानसून वन के नाम से भी जाना दाता है ये वन भ पांच डिग्री से लेके 30 डिग्री तक अगर मैं आपको इसको भी इमेज के माध्यम से बताना चाहूं तो जैसे यह हमारा अर्थ है अभी मैंने आपको बताया था कि यह हमारा क्या है विश्वत रेखा है और यह हमारा 5 डिग्री की रेखा है अब हम 5 डिग्री से 30 डिग्री इरिया ठीक है यहाँ पर उस रिकटी बन दिये चोड़ी पत्ती वाले पड़पाती वन या फिर मानसून वन कहते हैं वो पाय जाते हैं आपर अई होप आपको समझ में आ रहा होगा इन छेत्रों में पाय जाने वाले व्रिक्ष ग्रीस मेरी तुमें पत्तियां गिरा देते है इसलिए इन्हें पत्ति जड़वन भी कहते हैं ठीक है दोस्तों ग्रीस मेरी तुमें ये क्या करते हैं अपनी पत्तियां गिरा देते हैं और इसलिए इन्हें पत्ति जड़वन भी कहते हैं पत्ति चोड़ी होने के कारण चोड़ी पत्ति वन कहते हैं तथा मानसूनी जलव ये मानशूनी वन एसीया में 150 cm से लेकर 200 cm तक वाले विक्षवाली छेत्रों में उगते हैं जहां पर 250 cm से लेकर 200 cm तक का विक्षव होती है इसमें उगने वाले प्रमुख विक्ष हैं साल, शीषम, सागवन, आम, महोगनी, चंदन और देवडार ये सब इनके प्रमुक व्रिक्षे हैं जो कि उश्र कटि बंदिये चौडी पत्ति वाले पड़पाती वन कहलाते हैं ठीक है अब हम तीसरा देखते हैं भूमद्य सागरी वन इसको हम लोग शीतोश्र कटि बंदिये चौडी पत्ति वाले सुस्क और सदापरडी वन कहते हैं इसको हम लोग विशुवत रेखिये वन भी कहते हैं तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम क्या देखने जा रहे हैं ये वन 30 डिग्री से लेके 45 डिग्री अक्षांसों के मध्य महादुईपों के पस्चिमी भागों में पाए जाते हैं ठीक है दोस्तों इन वन में विक्षों क सघंता कम होती है और इनके बीच में जाडियां पाए जाती है तो ऐसे जो वन होते हैं इनमें विक्ष जादर नहीं पाए जाते हैं लेकिन वहाँ पे कई सारी जाडियां पाए जाती हैं इनमें उगने वाले विक्ष कौन कौन से हैं जैतून, शहतूत, फर, पाइन, पत्ती वाले परण पाती वन ये वन उत्वरी गोलार्ध में 40 डिगरी से लेकर 50 डिगरी अक्षांसों के बीच में पाए जाते हैं, इन वनों में विरिक्ष सीति लुत्यूं में अपनि पत्तिया गिरा देते हैं, ये कहां पर गिराते हैं, शीत रुतु में अपनी पत्तिया गिराते हैं, और पूरी शीत रुतु में चोड़ी पत्तियों से विहीन रहते हैं, इसमें क्या होता है, शीत रुतु में पत्तिया गिरा दिया तो पत्ती इनके पास बची ही नहीं, इन्हें चोड़ी पत्ति वाले पड़पाती वन भी कहते हैं ठीके दोस्तों इन विक्ष में चेस्ट, नट, हेमलॉक, वालनट, बीच, युकलिप्टिस, मैपल, चाइन, ये सब आधी उगते हैं ठीके ये सारे पेड़ यहां पर उगते हैं ये सब उनके एक्जामपल हैं उसके बाद हम देखते हैं समशी तोउष्ड, कोडधारी, संकुल वन ये वन 50 डिग्री से लेकर, 70 डिग्री उत्री अक्षांसों के बीच में उत्री अमेरिका तथा यूरोशिया के उत्री भागो में मिलती हैं ठीके, दोस्तों, ये कहां पे मिलते हैं? ऐसे वन जो होते हैं, 50 डिगरी से लेकर, 70 डिगरी उत्तरी अक्षान्सों के बीच में, ठीके, उत्तरी अमेरिका और जीरोसिया के उत्तरी भागों में मिलते हैं, ये समुद्र तल से पंदरा सो से दो हजार मीटर तक की उचाई पर इस्थित होते हैं और साइबेरिया में इन्हें टैगा वनस्पती के नाम से भी जाना जाता है ठीके दोस्तों साइबेरिया में इन्हें किस नाम से जानते हैं टैगा वनस्पती के नाम से इन व्रिक्षों की पत्तियां नुखीली, शंकुल या कोणधारी होती हैं कैसी होती है इनकी पत्तियां नुखीली होती है शंकुल होती है और कोणधारी होती है इनमें चीड, फर, स्प्रूस, हेमलोक, बर्च, स्पाइडर, सॉप्रेस और बलू पाइन आदे विक्ष पाए जाते हैं तो ये सारे उनके विक्ष के एक्जामपल हैं जो यहाँ पर पाए जाते हैं दोस्तो अब हम देखते हैं टुंडरा प्रदेश टुंड्रा प्रदेस में पाये जाने वाले वन को बोलते हैं टूंड्रा वन ये वन प्राया 50-60डिगरी के बाद के अकशांसों में पाये जाते हैं और यह जो इलागा होता है वो सदा ही बर्फ उसे भका रहता है और यहां पर गरमी में Mosses और Likens उखते हैं ठीके क्या-क्या उखते हैं यहांपर Mosses and Likens यह Tundra 1 कहलाते हैं ठीके और यह पूरा प्रदेश क्या कहलाता है Tundra प्रदेश कहलाता है तो दोस्तों I hope अब आपको सारी चीजे फोरेश्ट के जितने भी टाइपस मैंने आपको बताए आपको बहुत चत्रे से समझ में आ गया होगा अगर आपको अभी भी कोई confusion है ऐसी कोई चीज है जो आपको नहीं समझ में आई है तो आप comment के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं ठीके दोस्तों तो आपको वीडियो अच्छी लगी है तो जाते जाते लाइक का बटन जरूर प्रेस करें और सब्सक्राइब करें अगर हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो क्योंकि ऐसे ही हम बहुत सारे important topics पूरे geography के लाते रहेंगे तो चलिए खतम करते हैं अपनी आज की वीडियो को मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक ऐसे ही पढ़ते रहे हस्ते रहे मुस्कुराते रहे जाहें दोस्तों